राजिस्तान के तर्च पर अब मद्यप्रदेश में भी गुर्जर आंदोलन तेज होते हुए दिख रहा है कर्णल किरोड सिंग बैसला के पुत्र विजे बैसला ने मद्यप्रदेश सरकार को चेताते हुए कहा कि सरकार गुर्जरों की मांग शीगर अतिशीगर नहीं मानती है तो राजिस्तान की तर्च पर मद्यप्रदेश में भी गुर्दर समाज रोड़ जाम करेगा करनल किरोर सिंग बेसला के पुत्र विजे बेसला ने कहा कि भी राजिस्तान से होते हुए भी मद्यपरदेश से संबर देते है हरदा उनका सस्राल है इसलिए राजिस्तान की स्वासात मद्यपरदेश की गुर्जरों के लिए काम करना हमारी सवाबदारी है जिस प्रकार राजस्तान में पांच प्रतिशत आरक्षन और देवनारायन योजना चल रही है उसी तर्श पर मध्यप्रदेश की गुर्जर गायरी धंगर देवनारायन के जितने वहिंशद है उनको ये आरक्षन और देवनारायन योजना का लाब मिलना ही चाहिए सरकार को चेताते हुए बेसला ने कहा कि सरकार शीगरती शीगर इस दिशा में कारे करे करनल बेसला ने कौन पर समाजनों को संबोधित करते हुए कहा कि हम चाहते हैं कि समाज की राम प्यारी कलेक्टर बने लेकिन ये राजनेता उसे केवल एक वोटर बना कर ही रखना चाहते हैं कारिग्रम की मुख्य अध्यक्षता विजे बेसला द्वारा की गई मुख्य अधिती के रूप में केलाज विजेवर की मुझूद रहे साथ ही कारिग्रम में सांसद अनिल फिरोजिया, पूर्व केंद्र मंत्री, डॉक्टर यश्वीर सिंग गुर्जर, पूर्व सांसद चिंतामणी मालवीर, देवजेना के रास्ट्य अध्यक्ष रगुवीर पटेल, गुर्जर आरक्षन समीती के महा मंत्री, शेलेंडर दबा समाज के संत चरण सिंग पंडा उपस्त रहे, बहुती सफल कारिग्रम का आयोजन हुआ, और समस्त गुजर समाज आज उज्जेन में आया और उसके लिए हम भी आये, करनल साब नहीं आ पाए क्योंकि उनकी तब्य ठीक नहीं थी, लेकिन उन्होंने फोन के थ्रू संभूत किया, यह जो आयोजन हुआ, यह कोई छोटा मोटा आयोजन नहीं था, यह एक आगाज है, एक शुरुवात है, और बातें बहुत हुई, चर्चाएं बहुत हुई, और राजिस्तान की तर्ज पर जिस तरह से गुजर समाज को वहां पे देवनारायन बोर्ट की तहट से जो बेनिफिट्स मिलते हैं, और जो आर्चिंट की बाती होती हैं, और जो पांच बस्तार रचिन वहां मिल रहा है, उन सब चीज़ों को ले करके चर्चा हुई, और काफी सकारात्मत रही है, आगे की कारेक्रम तो बात की बात है, सबसे पहले जरूरी बात यह है, जो मैं आप लाग एक लाग तीस हजार गूजर हैं और गायरी भी गूजर समाज जितने भी सारे गड़िया लोहार जितने भी वो सारे के सारे एक साथ ही है अब जब इतने सारे लोग एक साथ एक जाजम पर बैठते हैं और एक लाग तीस हजार की जनसंख्या जहां बैठती है वहाँ पर संग्यान लें और correct representation इनको दें